वैसे लव की बात जो कर रहे हो आप, आपको लगता है कि स्टूडेंट स्टूडेंट्स जो हैं या जो यंग लोग हैं अभी जो अपने अपने वो पीक टाइम पे जहाँ पे मेहनत हासिल करियर बनाने का टाइम है, इस टाइम पे लव डिस्ट्रैक्ट करता है, करना चाहिए नहीं करना चाहिए?
नहीं नहीं, देखो अभी ये सोचने की बात नहीं है। मैंने कहा ना कि life is flow, love is flow, ये फ्लो है, हो गया तो ठीक है, बट ऐसा नहीं कि इसको एक्स्ट्रा एफर्ट लगा के करो। डिस्ट्रैक्शन तो है इससे, लेकिन ये अब हर चीज़ के प्रॉस कौन से हैं। जब डिस्ट्रैक्शन है तो जो बंदे दिमाग वाले होते हैं, हम जैसे कि हम सारी चीज़ें मैनेज करते थे, लव भी कर रहे हैं, पढ़ाई भी कर रहे हैं, तो इससे मैनेजमेंट स्किल बहुत अच्छी हो गई, मैनेज करना बहुत अच्छा आ गया। बट डिस्ट्रैक्शन तो होता है, क्योंकि एक टाइम पे मैं ये मानता हूँ कि प्रेम एक अति है, अति मतलब एक्सट्रीम वाली चीज़ है, और एक्सट्रीम कोई भी चीज़ परमानेंट रहती नहीं है।
ओके। हम्म।
ये है, क्योंकि ये वो वाली चीज़ है कि एक बिल्डिंग है और उसके दो पिलर हैं, अब अति ज़्यादा करोगे तो वो करीब आते जाएंगे, करीब आते जाएंगे, और पिलर अगर करीब आ गए तो बिल्डिंग का गिर जाना तय है।
हम्म।
या तो आप वो दूरी मेंटेन रख पाए, यानी आपने उसकी जो फ्रीडम है और उसने आपकी जो फ्रीडम है वो छोड़ी हुई है, आप दोनों के बीच में एक फिक्स डिस्टेंस है, तब तक तो वो चलेगा। जहाँ करीब इतने ज़्यादा आ गए, अति हो गई और बिना अति के ख़त्म होता नहीं, तो मतलब मैं ये मानता हूँ कि प्यार अंतिम नहीं है या शादी इसका डेस्टिनेशन नहीं है, प्यार एक अलग चीज़ है।
हम्म।
वो जिस इसकी बात आप कर रहे हो, मैं उसके बारे में कह रहा हूँ। प्रेम तो सबसे करना चाहिए, बट इश्क जो है,
वैसे भाई सही। Okay, I have अब two three questions, last two three questions जो मैं इससे कवर करूँगा, क्योंकि मैं काफ़ी बात करते करते ना डाइग्रेस कर गया आपसे, अलग अलग चीज़ें बात करने लग गया मैं। <laughs>
हाँ मतलब मेरे साथ यही है कि मैं पता नहीं, मेरे पास इतने सारे थॉट्स आ जाते हैं कि आप पूछोगे, मैं पूरा उसका निचोड़ दे के मंजिल तक ले जाके मैं कंप्लीट सोल्यूशन दूंगा, पहले इंट्रोडक्शन दूंगा, बीच बीच में वो नहीं कहते डायलॉग मार के।
हाँ, अलग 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 अलग। <laughs>
मैं जब बचपन में एक सोल्यूशन लिखने के लिए आता था तो कैसे कहा जाता था कि कुछ क्विट्स लिखो बीच में, सोल्यूशन इफेक्टिव होगा, तो मेरा बोलने का भी वैसे ही कि बीच बीच में क्विट्स है।
हम्म। ये तरीका बनाया है क्या है, मतलब ये मुझे जानना था कि ये स्टोरी टेलिंग स्किल्स है, क्योंकि है ना हर किसी को सीखना चाहिए लाइफ में।
हाँ
तो ऐसा क्या आपने नोटिस किया है इंडियन जनता के बारे में या इंडियन स्टूडेंट्स के बारे में जो आपको लगता है इस तरीके से अगर कहानी बताते हैं ना तो अटैक करती है, लोगों को दिमाग में रह जाती है? कोई कोई पैटर्न है, कोई कुछ है?
हाँ, मतलब जैसे कि, कि मैंने खुद भी अपनी लाइफ से जैसे सीखा, जैसे आज मैं जब भी मुझे दुख होता है किसी बात का, तो मैं अपनी लाइफ के उन इंसिडेंट्स पे चला जाता हूँ जहाँ पे मेरे को सेम ऐसे दुख हुआ था। मैं सोचता हूँ यार मैं वहाँ से निकला था ना, थोड़ा सा टाइम लगा था, तो अब मुझे फिक्स पता है, तो मैं अपनी लाइफ से ऐसे इंस्पिरेशन लेके मैंने ये चीज़ सीखी है।
हम्म।
यही मैं बच्चों को भी कहता हूँ कि मोटिवेशन बहुत देर तक काम नहीं करेगा, बट इंस्पिरेशन जो हम सीखते हैं, जैसे कि पहला ब्रेकअप बहुत दुखदाई होता है ना, दूसरा नहीं होता, क्योंकि हमें पता चल चुका होता है कि पहले के बाद ऐसी फीलिंग आई थी, हम बहुत रोए थे कि अब सब कुछ खत्म हो गया लाइफ में, लेकिन फिर से लाइफ शुरू हुई, एक वक्त आया कि हम फिर खुश रहने लगे, तो वो दूसरे वाले में हमें ये चीज़ पता चल चुकी होती है।
हम्म।
तो हम अपनी लाइफ से ही ऐसे सीखते हैं। मैं बच्चों के जीवन से, जैसे मैंने आपको बताया कि मैं सबसे बात करता हूँ, आपसे आया हूँ अभी तो आपसे भी इतनी सारी बातें की, बहुत कुछ सीख लिया, बहुत कुछ पता कर लिया, तो वो चीज़ मुझे याद रह जाती है। बस मेरे साथ क्या है कि सब कुछ दिमाग में फीड होता रहता है, क्योंकि मैंने फालतू का कचरा कुछ फीड कर नहीं रखा है, तो अच्छी चीज़ें जल्दी से सेटल हो जाती हैं। कि मैं कोई रील्स देख रहा हूँ बहुत, मुझे मतलब बिल्कुल चस्का नहीं है। जैसे मेरे बगल में बैठ के भी कोई रील्स देख रहा है तो मुझे इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि ये आदत ही है ना, और मैंने ख़राब आदतें पाली नहीं।
हाँ।
जैसे मुझे पता है, मैं कहता हूँ कि मैंने जीवन में सब कुछ किया है, खूब इंजॉय किया लाइफ में, बट मैंने शराब कभी नहीं पी, छुआ ही नहीं मैंने शराब को कभी।
सेम सेम
तो वही है कि मैंने शराब सिगरेट ये कभी नहीं पी, क्योंकि मुझे लगता है ज़िंदगी अपने आप में एक नशा है, लड़खड़ा के जीने में क्या मज़ा है, मुझे ज़रूरत नहीं महसूस हुई। लेकिन आजकल पता है लोग क्या है कि ये शौक पहले पालना शुरू कर देते हैं। मैं आज की यूथ को देखता हूँ कि वो पहले ये शौक पालेंगे ताकि उनको बड़ा आदमी बनना है, बड़े आदमी जैसी फीलिंग लेनी है। उनको लगता है कि सर इसी चीज़ से हम बड़ा बनेंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं। देखिए जब आप सबकॉन्शियस हो गए, उसके बाद आपकी कही हुई बातें उतनी ट्रस्टवर्दी नहीं रहीं, आप अपने होशो हवास में रहते हुए कुछ कहें। कोर्ट भी ये कहती है कि कोई अगर आपने बयान दिया वो आपने होशो हवास में दिया था या नहीं, यानी वही सत्य है। तो उस फेज की जब कोई वैल्यू नहीं है, आपके कहे हुए शब्दों की कोई वैल्यू नहीं है, तो उस फेज में जाना क्यों है जब वो फेज ट्रस्टेबल नहीं है आपके अकॉर्डिंग, आपको खुद नहीं पता है कि रात आप नाली में पड़े हुए थे, तो उसका कोई सेंस नहीं है जीवन में।
हम्म। नहीं, वैसे <laughs> ओके मतलब मुझे मैं गलत भी नहीं मानता। जी हाँ कि मतलब मेरे
नहीं नहीं गलत मैं भी मैं बिल्कुल नहीं मानता। मेरे सारे दोस्त हैं ऐसे, कोई ऐसा है नहीं मेरे साथ का जो नहीं पीता हो, तो क्या करें।
हाँ सेम हाँ
और मैं तो लोग कहते हैं कि यार शाम को चलो पियेंगे यार, साथ बैठ के बात करेंगे, तो मैं उस वक्त भी ना नहीं कहता, मैं उस वक्त भी ठीक है यार चलो, क्या सबको सफाई देते रहो,
हाँ मस्ती कर एग्जैक्टली मतलब मैं मुझे मैं गलत भी नहीं मानता बस मेरे की मेरी पर्सनल चॉइस है। और हाँ सेम सेम।
और मैं खुश हूँ उसके साथ, सबसे बड़ी चीज़ है। हाँ।